Hello students, welcome to our YouTube channel. Friends, जैसा कि आपको पता है कि ये जो सीरीज़ चल रही है ये Wordsworth रिलेटेड है और इस सीरीज़ में मैं आपको पी वाई क्यू करा रही हूँ, यानी कि previous year questions करा रही हूँ जो कि टी जी टी और पी जी टी में आए हैं। अभी तक हमने टी जी टी के क्वेश्चंस देखे थे और अब हम पी जी टी के क्वेश्चन देखने जा रहे हैं। ये दोनों ही करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। प्लस मैंने पहले पचास जो क्वेश्चन कराए हैं फर्स्ट नंबर पे वो यू जी सी नेट के हैं, तो वो भी आपको कवर कर लेने हैं। इससे आपका बेनिफिट ये होगा कि Wordsworth से जो क्वेश्चन पूछेगा वो बाहर नहीं जाएगा। तो बिना देर के हुए चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर छिहत्तर। छिहत्तर इसलिए क्योंकि छिहत्तर के पहले पचहत्तर तक के क्वेश्चन हम पहले कर चुके हैं। अगर आपको देखना है तो आप जाकर के चैनल पे देख सकते हैं। तो देखिए हमारा क्वेश्चन है, in which poem does Wordsworth write come forth into the light of things, let nature be your teacher. ये लाइंस किस पोएम में कही गई हैं ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है first the tables turned, second है the world is too much with us, third है I wandered lonely as a cloud and fourth है the solitary reaper. तो मेरे साथ साथ आप लोग भी इसे सॉल्व करते चलिए और कमेंट में आप लोग अपने आ, बताया कीजिए कि कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, ये देखकर मुझे अच्छा लगेगा। चलिए देखिए इसका जो सही आंसर है वो है the table turn. मैंने आपको बताया था कि जो the table turn है वो सेवनटीन नाइंटी एट में विलियम Wordsworth के द्वारा लिखा गया वर्क है। आगे चलिए, आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है when did the first edition of lyrical ballad appears. ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी बार पूछा गया है, नेट में भी, टी जी टी में भी और पी जी टी में भी, तो हो सकता है रिपीट हो जाए। तो देखिए इसके ऑप्शन है फर्स्ट सिक्सटीन नाइंटी एट, सेकेंड है सेवनटीन नाइंटी एट, थर्ड है एटीन नाइंटी एट एंड fourth है सेवनटीन नाइंटी फोर। तो देखिए इसका जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सेवनटीन नाइंटी एट। ठीक है, आगे चलते हैं। इस लिरिकल बैलेड के रिगार्डिंग बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, मैं फिर से रिपीट नहीं करूंगी क्योंकि दो से तीन वीडियो में मैंने पूरी इन्फॉर्मेशन इसकी दे दी है कि कब ये फर्स्ट पब्लिश हुआ था, कब इसमें और चीज़ें ऐड की गई थी, सब कुछ मैंने डिटेल बताया है। आपको देखना है तो आप जाकर प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है to whom is Wordsworth autobiographical poem the Prelude addressed. ठीक, फर्स्ट ऑप्शन है जेन ऑस्टिन, सेकंड है कॉलरिज, थर्ड है पोप एंड आपका फोर्थ है डॉक्टर जॉनसन।
तो ये जो इनकी the prelude है ये ऑटोबायोग्राफिकल वर्क है, जैसा कि आपको पता होना चाहिए। दूसरी बात, ये ब्लैंक वर्स में लिखी हुई है और ये किसको एड्रेस की गई है, ये कॉलरिज महोदय को एड्रेस की गई है। और ये जो है इस हिसाब से आपका सही आंसर होता है ऑप्शन नंबर बी। आगे चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है हमारा, in three years she grew the little girl will be sportive as. First the lawn, second the fawn, third stars and fourth है आपका रिव्यूलेंस। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका जो आंसर है वो भी इसमें है, आप देख सकते हैं। In Wordsworth three years she grew the little girl will be as supportive as a fawn. यहाँ पे मैंने इसका आंसर भी लिख दिया है। आगे चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट्टी, क्या है, who is the author of Tintern Abbey. तो आपको पता है, इसको बताने की भी मुझे ऑप्शन पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है I hope, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हमने डिस्कस कर लिया है इसको, टिंटर्न एबी को। तो ये किसने लिखा है, विलियम Wordsworth ने लिखा है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is poem by William Wordsworth. ये आपको बताना है कौन सी पोएम विलियम Wordsworth के द्वारा है। इसमें फर्स्ट ऑप्शन है डैफोडिल्स, सेकेंड है on first looking into Chapman's Homer, third है the forsaken Merman, last है the last reader ride together. तो देखिए ये जो आ, है इनका वर्क है, इनकी जो पोएम है, इसमें से कौन सी है, डैफोडिल्स है। मैंने पहले भी आपको कहा था इनके वर्क को एक बार आपको ज़रूर गो थ्रू होना है, सारे वर्क्स के एटलीस्ट नेम आपको पता होने ही चाहिए, क्योंकि वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पुट अप होते हैं। अब डैफोडिल्स के बारे में ये भी जान लीजिए कि ये इनकी कैसी पोएम है, ये इनके लिरिक पोएम है और ये लिखी कब गई है, अठारह सौ चार से लेकर अठारह सौ सात के बीच में लिखी गई है और पब्लिश कब हुई है, अठारह सौ सात में पोएम इन टू वॉल्यूम में ये पब्लिश हुई है। ठीक, आगे चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, in which poem do the following lines occur, they flash upon that inward eyes. बताइए इसका सही आंसर क्या है, which is the bliss of solitude. तो फर्स्ट है the education of nature, second daffodils, third है the world is too much with us, fourth है टिंटर्न एबी। तो ये लाइन कहाँ से ली गई है आपको बताना है। ये लाइन ली गई है आपकी डैफोडिल पोएम से। ठीक है, तो आपका सही ऑप्शन क्या है, ऑप्शन नंबर बी। आगे चलते हैं, ये लाइंस वगैरह एज it is आप याद कर लेंगे बिल्कुल। The solitary reaper is a, देखिए इस तरह के क्वेश्चन भी आते हैं। मैंने आपको कहा था कि कोई भी जो पोएम है या कोई भी वर्क है उसके जर्न को जानना बहुत ज़रूरी है कि वो क्या है, वो बैलेड है, लिरिक है, ओड है, सोनेट है, क्या है।
नॉवेल है, ड्रामा है, मतलब उसके वर्क को काइंड ऑफ वर्क, ट्रेजेडी है, कॉमेडी है, ये जाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछता है। तो सॉलिटरी रिपर क्या है ये आपसे पूछा गया है, तो आपको बताना है सॉलिटरी सॉलिटरी रिपर क्या है, एक बैलेड है। ठीक है, बैलेड क्या होता है? A simple narrative verse telling a story और सॉन्ग। एक सिंपल नैरेटिव वर्स होता है जो क्या करते हैं, हमें सॉन्ग या स्टोरी को बताता है, ये है आपका बैलेड। और अगर हम ओड की बात करें तो a complex and lengthy lyric poem in a lofty style and serious object. Serious object पर जब कोई लेंदी लिरिक पोएम लिखी होती है वो क्या होती है, ओड होती है। ठीक, इस तरह से पूरा आपको। और पास्टोरल की अगर लिरिक तो आपको पता ही है, अगर पास्टोरल की बात करते हैं, मैं चारों आपको बता दे रही हूँ ताकि अगर यहाँ से क्वेश्चन पुटअप हो तो आप कर लें। पेस्टोरल क्या है? Poem that deals with shepherd and rustic life. जो पोएम शेफर्ड से और रस्टिक लाइफ यानी कि गांव के uh, जीवन से डील करती है, उसके बारे में बताती है, वो क्या है आपकी पेस्टोरल है, पेस्टोरल वर्क, पेस्टोरल पोएम है। आगे चलते हैं, ये क्वेश्चन भी देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आया है। Lyrical ballad was written by Coleridge and lyrical lyrical ballad जो है वो दो लोगों का वर्क है, आपको मैंने बताया था किसका किसका है, विलियम Wordsworth का है प्लस कॉलरिज का है। तो ये क्वेश्चन कई बार घुमा के आपसे पूछ देता है, कभी पूछेगा Wordsworth का नाम देके पूछेगा कि और किसका वर्क है, तो आपको बताना होगा कॉलरिज। कभी देखिए आपको कॉलरिज का नाम देके Wordsworth का नाम पूछ लेगा, कभी आपसे पूछ लेगा कि लिरिकल बैलेड स्टार्ट किससे होती है, किसकी पोएम से, तो कॉलरिज की पोएम से होती है, the ancient mariner से। एंड किससे होती है, Wordsworth की टिंटर्न एबी से होती है। ये सब कुछ आपको बताया गया है जब लिरिकल बैलेड कंप्लीट पढ़ाया गया है तब। जाके चैनल पे ज़रूर एक बार देखिएगा। एक सेकंड, जस्ट अ सेकंड, ये थोड़ा सा छोटा हो गया, इसको मैं बड़ा कर लेती हूँ। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर एटी फाइव है, Wordsworth composed some of his finest poem during the year. किस ईयर में उन्होंने अपनी सबसे अच्छी पोएम, फाइनेस्ट पोएम लिखी है, सबसे बेस्ट ईयर उनका माना जाता है, कौन सा है? सेवनटीन नाइंटी एट से सेवनटीन नाइंटी नाइन। ये क्वेश्चंस रिपीटेड हैं इसलिए बार बार मैं इसके बहुत सारे ऑप्शन नहीं पढ़ रही हूँ, जस्ट because आपका टाइम बचाने के लिए कि आप क्वेश्चन जानिए और आंसर जानिए, बस काम को फिनिश करिए, इसलिए क्योंकि इतना टाइम नहीं बचा है आप लोगों के पास। आगे देखिए, Wordsworth poem mostly deals with. Wordsworth की जो पोएम है वो मोस्टली किससे डील करती है, क्या वो पॉलिटिक्स पे करती है या सिटी लाइफ पे या हम्बल एंड रस्टिक लाइफ पे या रिवॉल्यूशन पे, किससे किस पे Wordsworth की पोएम सबसे ज़्यादा डील करती है यानी लिखी गई है। तो इतना आपने पढ़ा है उससे आप बता ही सकते हैं कि Wordsworth की जो पोएम है वो हम्बल एंड रस्टिक लाइफ से यानी नेचर से डील करती है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, Wordsworth before his death resided at, यानी कि Wordsworth अपनी डेथ से पहले कहाँ रह रहे थे। फर्स्ट ऑप्शन है राइडल माउंट, सेकंड है ग्रासमेर पैर्सोनेज, थर्ड है डव कॉटेज एंड फोर्थ है एलन बैंक।
Wordsworth कहाँ पर रह रहे थे ये आपको बताना है। तो Wordsworth move to Rydal Mount with his family in eighteen thirty until his death, यानी कि Wordsworth जो है वो एटीन थर्टीन में अपनी फैमिली के साथ चले आते हैं कहाँ पर, राइडल माउंट में, और अपनी डेथ तक, टिल his death, ये वहीं पर रहते हैं। तो यानी आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाता है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है question number eighty eight, William Wordsworth Tintern Abbey is, बताना है कि टिंटर्न एबे कैसा वर्क है। देखिए ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। फर्स्ट ऑप्शन है ड्रामेटिक मोनोलॉग है, ड्रामेटिक लिरिक है, ड्रामेटिक एपिक है, या नन ऑफ these, इसमें से कोई नहीं है। तो जो Wordsworth की टिंटर्न एबे है उसको मैंने बीसों बार बताया है कि वो क्या है, एक ड्रामेटिक मोनोलॉग है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है कैसे है ड्रामेटिक मोनोलॉग, क्यों है, ये भी मैंने आपको बताया है, अब यहाँ पे रिपीट नहीं करूंगी। अगला क्वेश्चन है in eighteen zero five Wordsworth which poem was written. Eighteen zero five में Wordsworth की कौन सी पोएम लिखी गई है? Lyric Tintern Abbey, second the Prelude, third Lucy poems and fourth जो है आपका the solitary reaper. तो आपको बताना है इसका सही आंसर क्या है। तो देखिए जो लिरिकल बैलेड है वो सेवनटीन नाइंटी एट में आया था, ठीक है, सेवनटीन नाइंटी एट में आया था। इसी में जोड़ा गया था एटीन ज़ीरो फाइव में the preface to lyrical ballad, ये भी आप ध्यान, एटीन ज़ीरो टू में जोड़ा गया था, ठीक है, इस पॉइंट को भी ध्यान रखिएगा। इसमें तीन चार बार चीज़ें जोड़ी गई हैं, पूरा डिटेल मैंने आपको बताया है, जाके ज़रूर चेक कीजिएगा। अब इस क्वेश्चन को देखिए, ये क्वेश्चन जो कह रहा है वो एटीन ज़ीरो फाइव में क्या लिखा गया है, the prelude को लिखा गया है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। आगे देखिए, the Prelude by Wordsworth was part of a vast work which was to be called. जो प्रील्यूड है वो किसका पार्ट है ये आपको बताना है। फर्स्ट है the Excursion, second the Recluse, C Yarrow Revisited and fourth है पीटर बेल। बताइए सही आंसर इसका क्या है। तो इसका सही आंसर है the recluse. ये भी मैंने वीडियो बनाकर the recluse बहुत अच्छे से पढ़ाया है और आप लोगों ने मेरे सारे वीडियोस में सबसे ज़्यादा the recluse को ही पसंद किया है और आप उसे बहुत ज़्यादा देख रहे हैं, बहुत शेयर कर रहे हैं, उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया आप लोगों का। बस इसी तरह से अपना प्यार इस चैनल पर बनाए रखिए और जल्दी से जल्दी इसे एक हज़ार फैमिली तक पहुँचाइए, शेयर करके, सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक करके, ठीक। तो the recluse आप वहाँ पर जाकर पूरा डिटेल में देख लीजिएगा, काफ़ी अच्छा वीडियो पड़ा हुआ है, काफ़ी अच्छा समझाया गया है उसमें। और ये जो the recluse है इसके दो पार्ट हैं, एक्सकर्जन और the prelude, ठीक है। और ये कभी इन ये इनकम्प्लीट वर्क था, इनका कंप्लीट नहीं हुआ था। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, a violet by a mossy stone half hidden from the eye is a quote from. ये कोट कहाँ से, किस पोएम से लिया गया है ये आपको बताना है। तो ये जो है ये क्वेश्चन नंबर जो आपका इक्यानवे है इसको आपको बताना है। इसके ऑप्शन पहले देख लेते हैं। ओड टू ड्यूटी, सेकंड है लूसी पोएम्स, थर्ड है the green linnet and fourth है the solitary reaper. तो a violet by a mossy stone half hidden from the eyes, ये आपको बताना है कहाँ से लिया गया है। तो ये Lucy poem she dwelt among the untrodden ways से लिया गया है, यानी कि ये जो लाइन है वो second of Lucy poem. Lucy poems में आपको पता है लूसी पोएम्स पोएम्स का कलेक्शन है, तो उसमें जो उसकी सेकंड पोएम है she dwelt among the untrodden ways, वहाँ से ये लाइन उठाई गई है। आगे चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है हमारा which of these travel poems belong to William Wordsworth. इनमें से कौन सी ट्रेवल पोएम विलियम Wordsworth से बिलोंग करती है, उनकी है। फर्स्ट है डिस्क्रिप्टिव स्केचेस, और यही आपका आंसर भी है, आगे पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि टाइम आपके पास कम है। आगे देखिए, आगे है लिरिकल बैलेड्स अपीयर विद। देखिए ये क्वेश्चन मैंने पहले भी अभी आपको कराया है, फिर अभी भी करा रही हूँ, बार बार बता चुकी हूँ इस क्वेश्चन को। और विलियम Wordsworth और कॉलरिज का ये वर्क है, दोनों ने कितनी कितनी मतलब पोएम्स को इसमें कंट्रीब्यूट किया है ये आपको बताना है। टोटली इसमें कितनी पोएम है पहले तो ये जान लीजिए। टोटली इसमें ट्वेंटी थ्री पोएम है। कितनी पोएम है? ट्वेंटी थ्री पोएम है, ठीक है। और फोर पोएम बाई कॉलरिज है and nineteen poem by Wordsworth हैं। मैं लिख देती हूँ twenty three is equals to nineteen plus four. ये नाइनटीन किसकी है? Wordsworth की है, और फोर किसकी है? कॉलरिज की है। ये आपको ध्यान रखना है। आगे चलिए अगला क्वेश्चन है emotions recollected in tranquillity the profound philosophy of Wordsworth was rejected by. ये जो फिलोसफी Wordsworth ने दी थी अपनी पोएम में, उसको किसने रिजेक्ट कर दिया है? तो emotion recollected in tranquillity the profound philosophy of Wordsworth was rejected by T S Eliot. ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। टी एस इलियट के द्वारा इस आ, इनके फिलोसफी को रिजेक्ट कर दिया गया है कि जो इमोशंस होते हैं वो ट्रैंक्विलिटी यानी कि एकांत में रिकलेक्ट ही किए जा सकते हैं, इसको इन्होंने मतलब नहीं माना है। आगे चलते हैं पचानवे नंबर क्वेश्चन पे। In which year did Wordsworth add his preface to Lyrical Ballad? आपको बताना है इसका सही आंसर क्या है। देखिए मैंने आपको कहा था कि इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जानने के लिए, इसको आप पूरा वीडियो वहां जाकर देखिएगा। तो इसका सही आंसर क्या है? एटीन हंड्रेड, यानी इसका जो प्रीफेस है वो एटीन हंड्रेड में जोड़ा गया था। फिर कब हुआ था? फिर एटीन टू में हुआ था। इस तरह से ये आगे बढ़ता है। इसको पूरा डिटेलिंग आप जाकर के चैनल पे चेक कीजिएगा। अगला देखिए, The title of Wordsworth first poet poetical volume is. देखिए मैं कुछ चीज़ें इसमें मतलब बता रही हूँ और कुछ चीज़ें कह रही हूँ, जाके चैनल पे देखिएगा। रीज़न क्यों? रीज़न इसलिए क्योंकि इन्हीं सारी चीज़ों को मैंने चार से पाँच बार ऑलरेडी बता दिया है क्वेश्चंस को सॉल्व करवाते वक्त, पहले जो नेट में आए हैं या पढ़ाते वक्त बताया है, तो उसे बार बार रिपीट करने से वो स्टूडेंट जो हर वीडियो को देख रहे हैं वो बोर हो जाएंगे कि एक ही इन्फॉर्मेशन को बार बार दी जा रही है। और जो नए हैं उनके लिए ये है कि वो वहाँ जाकर विजिट कर लें तो उन्हें इस इन्फॉर्मेशन के साथ साथ एडिशनल और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है। क्वेश्चन हमने देख लिया था कि the title of Wordsworth first poetic volume is, क्या था उनका फर्स्ट uh, जो उनका पोएम था उसका क्या टाइटल था? An evening walk and descriptive sketches जो है वो इनका फर्स्ट पोएम था। कब आया था ये? सेवनटीन नाइन्टी थ्री में, यानी आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही है। डिस्क्रिप्टिव स्केचेस दे सकता है या फिर आपको दे सकता है एन इवनिंग वॉक दे सकता है, या फिर आपको दोनों दे देगा, an evening walk and descriptive sketches. ये इनका फर्स्ट वर्क है, ठीक, फर्स्ट पोएम है। और ये कब आई थी? सेवनटीन नाइन्टी थ्री में आई थी, ठीक। आगे चलते हैं, आगे देखते हैं अपना question number ninety seven. To me the meanest flower that blows can give thoughts that do often lie too deep for tears, who said it? किसने कहा है ये, ये आपको बताना है। तो देखिए इस लाइन को किसी ने कहा नहीं है, बल्कि ये लाइन आई हुई है एक पोएम में। किस पोएम में आई है? ओड इंटीमेशन ऑफ इमोर्टैलिटी, इसमें आई हुई है। और ये किसकी है? विलियम Wordsworth द्वारा लिखा गया वर्क है, उसी की ये लाइन है। तो ये लाइन आपको याद कर लेना है, प्लस ये याद करना है कि ये किस वर्क की, किस पोएम की लाइन है, ओड इंटीमेशन ऑफ इमोर्टैलिटी की ये लाइन है, ठीक। आगे चलिए अगला question, Lucy poems by William Wordsworth refers to, ठीक है, किसको रेफर की गई है, क्या है ये? Wordsworth अर्ली पोएम्स हैं ये, आपने पहले ही देख लिया, इससे पहले नहीं है ये अर्ली पोएम्स। फिर क्या है? A group of five lyrics by Wordsworth. Third है poems of Wordsworth in collection with Coleridge, ये तो है नहीं क्योंकि आपको पता है कि सी वाला क्या है, ये लिरिकल बैलेड है, ठीक। अगला क्या है? Wordsworth ह्यूमरस पोएम, ये भी नहीं है, यानी फर्स्ट भी नहीं है, थर्ड भी नहीं है, डी भी नहीं है, यानी ऑप्शन आपका क्या है, बी बिल्कुल करेक्ट है। ये क्या है? पांच पोएम्स की एक सीरीज है। ये कब लिखी गई है? सेवनटीन नाइन्टी एट से एटीन ज़ीरो वन के बीच में लिखा गया है इसको, ठीक। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number ninety nine. No nightingale did ever chant more welcome notes to weary bands of travellers in some shady haunt among Arabian sands from Where are the above quoted lines Wordsworth. मतलब आपको ये बताना है कि ये जो लाइंस हैं ये कहाँ से ली गई, किस पोएम से ली गई हैं। तो इसका ऑप्शन देख लेते हैं। इसका ऑप्शन है आपका फर्स्ट सॉलिटरी रीपर, सेकंड है ode to a nightingale, third है to the cuckoo and fourth है आपका the skylark. तो ये कहाँ से ली गई है? ये सॉलिटरी रीपर से ली गई है। ये बहुत ही बेस्ट, बहुत ही अच्छी पोएम है, इसको आप पढ़िएगा। एक लेडी होती है जो कि फसल की कटाई कर रही होती है और वो थोड़ी बहुत दुख में होती है, सौरों में होती है और वो सॉन्ग गा रही होती है, दुख भरा सॉन्ग गा रही होती है। उसी के बारे में विलियम Wordsworth ने इस पोएम में बताया गया है और वहीं से इन्होंने ये लाइन ली है कि no nightingale did ever chant more welcome note to weary bands of travellers in some shady haunt among Arabian sands. मतलब कि आप ये देख लीजिए कि कोई भी जो नाइटेंगल है वो इतना मधुर नहीं गा सकती। ये ये कहना चाह रहे हैं कि जैसे कि जब ट्रैवलर होते हैं, बैंड ऑफ ट्रैवलर्स जब आता है तो अगर उनके welcome में नाइटेंगल गाए तो भी वो इतना मतलब सुंदर नहीं होगा जितना ये सॉलिटरी रीपर ये गर्ल गा रही है। इस पोएम को पूरा अच्छे से आप देख लीजिएगा, काफ़ी मतलब इम्पॉर्टेंट लाइंस इसमें से पूछी जाती हैं। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या है? Who said the poet is man speaking to man? किसने कहा है? First T S Eliot, second S T Coleridge, third है डॉक्टर सैमुअल जॉनसन, फोर्थ है विलियम Wordsworth. तो ये जो लाइन है the poet is man speaking to man, ये किसने कही है? ये विलियम Wordsworth ने कही है। ठीक, ये आपके हंड्रेड क्वेश्चन की सीरीज कंप्लीट होती है। और अगर आप कहेंगे, लेकिन इसके लिए आपको कमेंट करना पड़ेगा कि Wordsworth पे अभी आप और क्वेश्चंस चाहते हैं या फिर अब Wordsworth को बंद करके आगे क्वेश्चंस आ, मतलब और कराए जाए किसी और राइटर पे, तो ये आपको कमेंट करके बताना है। अगर आपका कमेंट आएगा कि हाँ आप चाहते हैं तभी आपको क्वेश्चंस कराए जाएंगे, अदरवाइज Wordsworth के क्वेश्चन यहाँ पे अब बंद कर दिए जाएंगे, आगे किसी और राइटर का क्वेश्चन लिया जाएगा। तो ये आपके कमेंट पर बेस करता है। अगर आप कहेंगे तो कुछ एक क्वेश्चन आपको और करा दिया जाएंगे, जैसे कि आपको समझ लीजिए twenty four twenty five question और करा दिए जा सकते हैं अगर आप चाहेंगे तो Wordsworth के। तो चैनल पे अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखिएगा और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा अगर कुछ आपके सुझाव हो तो, और लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। और एक चीज़ और कहना चाहूँगी कि दो चैनल और हैं वी एन क्लासेस, वहाँ पर जाकर आप पीजीटी सोशियोलॉजी की तैयारी या फिर किसी भी जीएस सब्जेक्ट की तैयारी या फिर ग्रामर की तैयारी, जो टीजीटी के एस्पायरेंट हैं अगर वो ग्रामर ढूंढ रहे हैं तो बहुत ही बेस्ट तरीके से ग्रामर वीएन क्लासेस पे पढ़ाया गया है, आप वहाँ से जा कर के अपनी ग्रामर की तैयारी कर सकते हैं।
ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।